Hi hello friend, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए एक न्यू वीडियो लेके आई हूँ। ये है meethi lassi. meethi lassi बनाते हैं, उसकी वीडियो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये मैंने बनाई है meethi lassi. meethi lassi किस तरह से बनाते हैं ये तो आप सभी को पता ही है, पर मैं किस तरह से बनाती हूँ उसका तरीका आज आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ। तो ये मैंने meethi lassi बनाई है और इसके ऊपर ड्राई फ्रूट से मैं सजा दूँगी और गार्निश कर दूँगी। तो इससे अच्छा लगता है ड्राई फ्रूट डालना। मैं बादाम से ड्राई फ्रूट से कर रही हूँ इसकी गार्निशिंग। तो ये मेरी meethi lassi बनके रेडी हो गई है। ये किस तरह से बनाई है तो इसका तरीका मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी। तो meethi lassi बनाने का तरीका आज आप मेरे साथ देखिए, मैं किस तरह से बनाती हूँ meethi lassi. तो देखते हैं meethi lassi बनाने का तरीका। तो ये देखिए, मैंने ये दही जमाया हुआ है, ये दही है। तो दही किस तरह से बना जमाते हैं उसका तरीका भी आज आपके साथ मैं शेयर कर दूंगी। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूंगी। तो ये मैंने दही ले लिया है और दही एक मैंने ले लिया है लोटा। आप कोई सा भी बर्तन ले लीजिए जैसे आपके पास यूजफुल हो इस तरह से। तो मैं इसमें डाल लूँगी दही। दही डाल लेना है, मोटा है ये दही, तो इसको हमें फेंटना होगा अच्छे से। तो ये दही हम ले लेंगे इस चम्मच से। हम गर्मियों के दिनों में समर सीजन चल रहा है और गर्मियों के टाइम हम meethi lassi बना के पीते हैं तो हमारे लिए बहुत ही अच्छी होती है, हमारे पेट के लिए भी बहुत ही अच्छी होती है। तो आप सभी meethi lassi ज़रूर बना के पिएँ, समर सीजन में meethi lassi ज़रूर बना के पिएँ। तो ये देखिए, मैंने ले लिया है करीबन चार पाँच चम्मच दही। अब मैं ये ले रही हूँ ब्लेंडर, हैंड ब्लेंडर है। इससे हम, आप चाहो तो आपके पास रई हो तो रई भी यूज ले सकते हो। मेरे पास ये हैंड ब्लेंडर था तो उससे मैं इसको घुमा रही हूँ। तो हैंड ब्लेंडर से इस तरह से हमें घुमा लेना है। इसमें मैंने बिल्कुल भी अभी पानी नहीं डाला है। तो सबसे पहले हमें इसको अच्छे से घुमा लेना है, फेंट लेना है। ये बिल्कुल स्मूथ बन जाना चाहिए जब तक हमें इसको फेंटना है। तो इसकी लस्सी बहुत ही टेस्टी लगती है, पीने में तो लगती है, पेट के लिए भी बहुत ही सही रहती है। तो ये लस्सी आप ज़रूर बना के पिएँ। तो अब मैं इसमें डालूँगी चीनी, शक्कर। आप आप यदि आपके पास शक्कर हो तो शक्कर डाल सकते हो। मैं इसमें डाल रही हूँ चीनी। तो चीनी मैं इसमें करीबन डालूँगी दो चम्मच। अपने आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग चीनी ऐड कर सकते हो। तो मैं इसमें करीबन एक गिलास बना रही हूँ, फुल एक गिलास। तो उसके अकॉर्डिंग आप इसमें चीनी ऐड करिए, सभी इंग्रेडिएंट इसी के अकॉर्डिंग ऐड करिए। तो मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अभी इसमें मैंने कोई ठंडा पानी या कुछ आइस भी नहीं डाली है अभी तक।
अब मैं इसमें आइस क्यूब ऐड करूँगी। इसमें आइस ऐड करना है आपको बर्फ़, तो उससे टेस्टी बनती है और कूल बिल्कुल चिल्ड अच्छी लगती है पीने में। तो आप आइस ज़रूर ऐड करें। मैंने आइस क्यूब ऐड किए इसके अंदर, तो करीबन मैंने तीन आइस क्यूब इसमें डाली है। अब मैं इसमें डालूँगी रूह अफ़ज़ा। रूह अफ़ज़ा डालते हैं तो इसका फ्लेवर बहुत ही टेस्टी लगता है, आप ज़रूर डाल के देखिएगा। तो इसमें करीबन मैं एक चम्मच रूह अफ़ज़ा ऐड करूँगी। एक चम्मच ही डालना है, मैं एक गिलास बना रही हूँ तो इसमें एक चम्मच ही रूह अफ़ज़ा ऐड कर रही हूँ। तो इसमें मैंने रूह अफ़ज़ा डाल दिया है। रूह अफ़ज़ा से ये meethi lassi बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही अच्छी लगती है पीने में। और पेट के लिए तो आप सभी को पता ही होगा कितनी अच्छी होती है। गर्मियों के सीज़न में पेट के लिए बहुत ही अच्छी होती है meethi lassi. meethi lassi बना के आप ज़रूर पिएँ, गर्मियों में तो meethi lassi बना के पीने बनता ही है। तो इस तरह से मैं इसको अच्छे से ब्लेंडर से चला लूँगी। इसको अच्छे से मिला लेना है, मिक्स कर लेना है। तो ये हमारी लस्सी बिल्कुल बनके रेडी हो गई है। अब मैं गिलास में डालूँगी। ये मैंने गिलास लिया है। अब मैं इस ये रूह अफ़ज़ा है, एक चम्मच में ले लूँगी और इसके चारों ओर गिलास के डेकोरेट कर दूँगी। उससे दिखने में अच्छी लगती है, तो टेस्ट तो अच्छा लगता ही है दिखने में भी। इस तरह से हम डेकोरेट कर देंगे तो हमारा गिलास भी अच्छा लगेगा दिखने में। तो इसीलिए मैं ये रूह अफ़ज़ा लगा रही हूँ। तो इस तरह से मैंने लगा दिया है। अब मैं इसमें डालूँगी लस्सी। तो देखिए मैंने लस्सी बन गई है हमारी, बिल्कुल स्मूथ अच्छी टेस्टी लस्सी बन के रेडी हो गई है। आप सबको पता ही है कितनी अच्छी लस्सी हमारी बनी होगी। बहुत ही टेस्टी, यकीन माने बहुत ही टेस्टी लस्सी बन के रेडी हुई थी। मैंने पी थी, बहुत ही टेस्टी लगी थी। तो अब इसको गार्निश कर देंगे बादाम से। आप कौन से भी ड्राई फ्रूट से गार्निश कर सकते हो, ड्राई फ्रूट से ज़रूर गार्निश कीजिएगा, उससे बहुत टेस्टी हमारी लस्सी लगती है। तो मैंने ड्राई फ्रूट से इसको गार्निश कर दी है और हमारी लस्सी बनके रेडी हो गई है। तो ये हमारी लस्सी बनाने का तरीका आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो हमारी लस्सी बनके रेडी हो गई है और हम लस्सी बनाने का आपको तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो मिलता है नेक्स्ट रेसिपी में। Okay bye friend.